Hi friends, आज हम लोग assets or liabilities को समझने की कोशिश करेंगे और इन दोनों सब्द के बीच में क्या difference है वो भी समझने की कोशिश करेंगे हमें अगर financially free बनना है या financially rich बनना है तो कौन सा चीज ख़रीदना चाहिए asset or liabilities में से वो भी जानने की कोशिश करेंगे तो आईए शुरू करते हैं दोस्तो एक इंसान educated हो सकता है और professionally successful भी हो सकता है मतलब अपने profession में वो successful भी हो सकता है पर क्या इसका मतलब क्या वो financially literate है financial literacy या financial education तो ऐसा कोई subject नहीं है कि हमें school या college में पढ़ाया जाता है पर हमारे जिंदिगी में ऐसे बहुत सारे steps आते हैं जहां हमें financial education का होना बहुत important हो जाता है तो आप कह सकते हैं कि हाँ उसके लिए तो advisor होते हैं पर advisor हमें हर step में help नहीं कर पाते हैं कोई भी आप सामान खरीदने के लिए जाते हैं तो उसमें आप advisor का सलह तो नहीं लेते हैं न तो इन सब छोटे-छोटे चीज़ों के लिए आपके अंदर भी financial education का थोड़ा बहुत समझ होना important है तो इसी financial education में asset और liabilities ये concept clear होना चाहिए कौन सा सामान मेरे लिए asset है कौन सा मेरे लिए liabilities है वो समझना ज़रूरी है और एक secret की बात करें दोस्तों तो अगर आपको ridge बनना है तो बस अपना asset का जो column है उसे बढ़ाते जाईए मतलब asset खरीदते जाईए और liabilities को कम करती जाईए तो आप ridge बन जाएंगे बस इतना आसान है keep it very simple buy the asset and reduce your liabilities तो क्या asset क्या है एसेट आसान भासा में बोला जाए तो वो चीज होते हैं जो आपके जेब में पैसा डाल देता है और liabilities आपके जेब से पैसा निकाल देते हैं मतलब asset put money in your pocket and liability takes money out of your pocket जैसे कि car ले लेते हैं आप एक इस साल में और लास्ट साल आपने bike से travel करते थे जिसमें आपको मन्तली 1000 रुपे खर्च परता था और इस साल कार लेने के वज़े से आपका खर्च जो है वो 6000 रुपे हो गया है तो ये जो 5000 रुपे आपका खर्च बढ़ा है कार लेने के वज़े से ये आपके लिए asset है liability है क्या है अगर ये कार आपके जिन्दिगी में कोई extra benefit नहीं डाल देते है except that so off and you know lifestyle तो ये कार आपके लिए liability है पर ये ही कार अगर आपके business को smooth करने में help कर रहा है तो सायद ये कार आपके लिए asset है आपने एक TV खरीद लिए है जैसे कि 72 इंच Ultra HD TV खरीद लिए है 4K टाइप जो आपके घर के या room के हिसाब से सही नहीं था सायद इसकी जरूरत नहीं था पर आपके लिए सायद 32 इंच का TV चल जाता था पर उसके बाद भी आपने एक 72 इंच का TV खरीद लिए है तो क्या ये Extra जो आपने पे किये है क्या वो आपको asset दिया है इस TV से या ये liability है ये समझने की जरूरत है तो ये आपके लिए liabilities है सायद पर अगर ये ही TV आपने आपके shop के showroom पे लगाए है जिसमें आपका customer का review बड़ा है तो सायद ये फिर आपके लिए asset है तो एक ही सामान आपके लिए asset हो सकता है किसी दूसरे के लिए वो liabilities भी हो सकते है जैसी कि आपने एक all in on printer खरीद लिए है जिसमें आप बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और आपने घर में वो लगा लिए है तो ये straight away एक liabilities है आपका इसमें आपका खर्चा बढ़ जाता है जो भी इसका cost है electricity bill या cartridge fee ये सब आपका liabilities है पर यही सामान से अगर आप business करते हैं इससे आप मुनाफ़ा कमा लेते हैं तो फिर ये चीज आपका asset है तो it is very simple to be a rich person कि आप अपना asset का column जो है वो बढ़ाते चाहिए तो इसमें आपका जो income flow है वो बढ़ता जाएगा और आपका saving भी बढ़ता जाएगा और saving बढ़ेगा तो आपका life जो है वो financial freedom के तरफ चला जाएगा और दुनिया में जो चुहे की दौर चल रहा है उससे आप छुटकारा पा जाएगे और एक secret की बात करें दोस्तों तो rich person क्या करते हैं पता है rich person हमेशा asset खरीदते हैं और और rich बन जाते हैं जबकि poor person के पास सिर्फ liabilities होते हैं और सिर्फ वो poor बनते जाते हैं दिरे दिरे पर मुस्किल आ जाते हैं middle class के लिए जब वो सामान खरीदते हैं तो उसे लगता है कि वो asset खरीद रहें पर है वो उसके लिए एक liabilities तो इससे बचिए और financial freedom के तरफ आगे बढ़िए मेरा इस वेडियो का उद्देश से यही था कि आप अपने हिसाब से asset और liabilities को फर्क कर लीजिए हमेशा asset को खरीदे ताकि आपका जो income है वो बढ़ता जाए और expenditure है वो कम होता जाए थैंक्यू दोस्तों अगर मेरा इस वेडियो अच्छा लगा तो इसको like, share और comment करना मत भूलिए and do subscribe my channel. Thank you